Hello friend, आप देख रहे हो हमारा चैनल Grow Books. तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज हम फिर से आपके लिए नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है Reclaim Your Brain. इसका मतलब कैसे अपने मन को शांत रख, अपने दिमाग को बेहतर कर, ज़िंदगी को फिर से अपने काबू में ला सकते हैं। इनका लेखक का नाम है जोसेफ अ अनिबली। तो चलिए बुक आपको दो लफ्ज़ों में बताते हैं। Reclaim Your Brain में हम देखेंगे कि हमारा दिमाग किस तरह से काम करता है और हम कैसे इसे अपने काबू में ला सकते हैं। यह किताब हमें बताती है कि हमारे दिमाग में क्या खराबियां हैं और किस तरह से वो खराबियां हमारी हर रोज़ की ज़िंदगी पर असर डालती है। साथ ही यह किताब हमें उन खराबियों को दूर करने के तरीके भी बताती है। यह बुक किसके लिए है? वे जो न्यूरो साइंस पढ़ना पसंद करते हैं, वे जो अपने दिमाग को बेहतर तरीके से समझना चाहते हैं, वे जो नेगेटिव विचार से छुटकारा पाना चाहते हैं। अध्याय नंबर एक, यह किताब आपको क्यों पढ़नी चाहिए? बहुत बार हम कुछ ऐसे काम करते हैं जिसे करने की वजह हमें नहीं पता होता है। हमें कभी-कभी किसी चीज़ की लत लग जाती है और हम उससे छुटकारा नहीं पा पाते। हम खुद को बहुत रोकने की कोशिश करते हैं लेकिन नाकाम हो जाते हैं। हम सभी को नेगेटिव सोचने की आदत होती है। हम खूबसूरत लोगों को अच्छे स्वभाव का मानते हैं और उन पर ज़्यादा भरोसा करते हैं, लेकिन खूबसूरती का मतलब अच्छाई नहीं होता। यह किताब हमें बताती है कि किस तरह से हमारा दिमाग काम करता है, जिससे हम सभी के अंदर कुछ इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती है। साथ ही यह किताब हमें बताती है कि कैसे हम इसे काबू कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी में बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। इस बुक को पढ़कर इस बुक को पढ़कर आप सीखेंगे हमें से ज़्यादातर लोग नेगेटिव क्यों सोचते हैं, हमारे दिमाग को कितने भागों में बांटा गया है और उनका क्या काम है, हम किस तरह से अपने नेगेटिव विचारों से छुटकारा पा सकते हैं। अध्याय नंबर दो, एक सेहतमंद दिमाग पाने के लिए आपको अपनी भावनाओं को काबू में रखना आना चाहिए। हमारा दिमाग बहुत उलझा हुआ है, लेकिन आसान शब्दों में समझने के लिए हम इसे दो भागों में बांट सकते हैं।
प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स और लिम्बिक ब्रेन। प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स हमारे दिमाग का वो हिस्सा होता है जो सोचने, समझने, चीज़ों को याद करने के लिए या समस्या को सुलझाने के लिए जिम्मेदार होता है। आप अपने किसी दोस्त से बात कर रहे हैं और उसने मजाक में आपसे कुछ कह दिया तो आपको गुस्सा आएगा और आप उसे मारने लगेंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि हमारा प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स हमारी भावनाओं को काबू करता है और बेहतर फैसले लेने में हमारी मदद करता है। लेकिन अगर यह हिस्सा आपके ऊपर हावी हो जाए तो आपके अंदर से भावनाएं गायब हो जाएगी और आप एक रोबोट की तरह काम करने लगेंगे जो सोच समझकर काम तो बहुत अच्छे से कर सकता है लेकिन कुछ भी महसूस नहीं कर सकता। दूसरी तरफ हमारा लिम्बिक ब्रेन हमारी भावनाओं के लिए जिम्मेदार होता है। इसे चार भागों में बांटा गया है: basal ganglia, anterior cingulate, amygdala और थैलेमस। यह सभी हम यह सभी भाग हमारी भावनाओं को और हमारी आदतों को काबू करते हैं। जब आप एक पटाखे की आवाज़ सुनते हैं तो आप डर जाते हैं और आपके दिमाग में भागने का ख्याल आता है, लेकिन क्योंकि आपका प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स आपको समझाता है इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप वहाँ से भागते नहीं हैं। अगर आपको एक सेहतमंद दिमाग चाहिए तो आपको अपने प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स को और लिम्बिक ब्रेन को बैलेंस में रखना होगा। हमारे लिम्बिक ब्रेन ने हमें हज़ारों साल से ज़िंदा रखा है और हमारे प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स ने हमें जंगलों से निकाल कर शहरों तक लाया है। अध्याय नंबर तीन, अपने दिमाग से अच्छे से काम करवाने के लिए आपको उसे समझना होगा। हमने देखा कि हमारे दिमाग के दो हिस्से होते हैं, प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स और लिम्बिक ब्रेन। कभी कभी इन दो में से एक भाग दूसरे पर हावी होने लगता है और इस हालत में हम अच्छे से काम नहीं कर पाते। इसके लिए आपको यह देखना होगा कि आपके दिमाग का कौन सा हिस्सा आपके ऊपर ज़्यादा हावी है और फिर उसे काबू में करने के लिए आपको कुछ ज़रूरी कदम उठाने होंगे। एग्जाम्पल के लिए, अगर आपका प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स आपके ऊपर हावी है तो आप अनजान लोगों पर ज़्यादा शक करेंगे और उन पर भरोसा नहीं करेंगे। आप हमेशा सोचते रहेंगे कि आपके साथ क्या बुरा हो सकता है। आप उबाऊ काम करने से पीछे नहीं हटेंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि आपके दिमाग का वो हिस्सा आपके ऊपर हावी है जो सोचने समझने का काम करता है। अगर ऐसा है तो आपको खुद को शांत करने के लिए शांति भरे माहौल में जाना होगा।
आपको खुद को मुश्किल वक्त में शांत रखने के लिए अकेले रहना होगा। दूसरी तरफ अगर आपका लिम्बिक ब्रेन आपके ऊपर हावी है तो आप अपने मूड के हिसाब से काम ज़्यादा करेंगे। इसे ए डी एच डी कहा जाता है, जिसमें आपका लिम्बिक ब्रेन आपके ऊपर हावी रहता है और आप चीज़ों पर अच्छे से ध्यान नहीं लगा पाते। बहुत से लोगों को पढ़ने का मन नहीं करता। इस तरह के लोग जब अपने स्कूल का होमवर्क करने बैठेंगे तो गाने सुनते हुए अपना काम करेंगे, क्योंकि उन्हें खुद को खुश रखने के लिए कुछ चाहिए। अपने प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स को एक्टिव कर रखने के लिए उन्हें अलग अलग तरह के मनोरंजन की ज़रूरत होती है। इसलिए आपको यह देखना होगा कि आपके दिमाग का कौन सा हिस्सा आपके ऊपर हावी है और उसे शांत करने के लिए आपको ज़रूरी कदम उठाने होंगे। अध्याय नंबर चार, अगर आपका दिमाग बैलेंस में नहीं है तो इससे आपको लत लग सकती है। बहुत से लोग खुद को शराब पीने से रोक नहीं पाते। जब भी वे तनाव महसूस करेंगे वे शराब पीने लगेंगे, लेकिन उससे उनकी समस्या सुलझती नहीं है बल्कि बढ़ जाती है। उन्हें भी यह बात अच्छे से पता है कि शराब उनके समस्या का समाधान नहीं है, लेकिन वे फिर भी उसे पीते हैं। ऐसा तब होता है जब आपका लिम्बिक ब्रेन आपके ऊपर कुछ ज़्यादा ही हावी हो जाता है और आपको अपने दिमाग को शांत रखने के लिए इस तरह की चीज़ों की ज़रूरत होती है। लेखक के दो क्लाइंट, जिनका नाम जिल और बार्ट था, इस तरह की समस्या से जूझ रहे थे। जिल तनाव से राहत पाने के लिए मैरिजुआना का इस्तेमाल करती थी और बार्ट जुआ खेलता था, जिससे उसके ऊपर कर्ज हो गया था। उन्होंने इस लत से छुटकारा पाने के लिए आपको खुद का मोटिवेशनल इंटरव्यू लेना होगा। खुद से सवाल पूछिए कि इस समय आपके पास कितना Motivation है और उसे एक से दस के बीच नंबर दीजिए। अगर आपके पास बिल्कुल Motivation नहीं है तो खुद को एक नंबर दीजिए और अगर बहुत ज़्यादा Motivation है तो उसे दस नंबर दीजिए। उसके बाद खुद से सवाल पूछिए कि अगर आप खुद में बदलाव ले आएँ तो आपकी ज़िंदगी किस तरह से बेहतर बन जाएगी, इसके क्या फ़ायदे और नुकसान होंगे। इसके बाद आपको लगेगा कि आपका Motivation पहले के मुकाबले बढ़ गया है। इसके बाद अपनी खूबियों की एक लिस्ट बनाइए और यह पता करने की कोशिश कीजिए कि आखिरी बार आपने कब अपनी ज़िंदगी में बदलाव लाए थे और उसका क्या फ़ायदा हुआ था। फिर एक छोटे से कदम के साथ आप खुद में बदलाव लाने की कोशिश कीजिए। एक छोटा कदम भी आपको आपकी मंजिल के नज़दीक ला सकता है। अध्याय नंबर पाँच, ध्यान की मदद से आप अपने दिमाग को शांत कर सकते हैं। जब आप ध्यान करते हैं तो आपका एमाइगलाडा शांत होने लगता है, जिससे आपका तनाव और आपका डर कम होने लगता है। जब मैग्नेटिक इमेज इमेजिंग के जरिए दिमाग को स्कैन किया गया तो यह देखा गया कि जब आप ध्यान करते हैं तो आपका प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स कुछ ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, जिससे आप अपने दिमाग को बेहतर तरीके से काबू कर पाते हैं और ख़ुद को शांत रख पाते हैं। ध्यान के इस्तेमाल से सिर्फ आप खुद को शांत ही नहीं रखते, बल्कि अपने दिमाग में आने वाले नेगेटिव विचारों को काबू भी करते हैं। इसमें आप अपने विचार को बिना अच्छा या बुरा कहे उसे पहचानने की कोशिश करते हैं। एग्जाम्पल के लिए, सभी को इंटरव्यू से पहले डर लगता है। अगर ऐसा है तो आपको खुद से कहना चाहिए, मेरा इंटरव्यू होने वाला है और मुझे डर लग रहा है। इस तरह से आपने उसे अच्छा या बुरा नहीं कहा, सिर्फ उसे पहचाना। इससे आप खुद को शांत कर पाने के काबिल हो जाएंगे। जब आपको खुद को शांत करना हो तो एक जगह पर आराम से बैठ जाइए और अपनी आंखें बंद करके अपनी सांस पर ध्यान दीजिए। आप चाहे तो कुछ शब्दों का आप चाहे तो कुछ शब्दों को दोहरा भी सकते हैं। अगर आपका दिमाग भटकने लगता है तो उसे आराम से बिना डांटे वापस अपनी सांस पर ध्यान लगाने के लिए खींच लाइए। इस तरह से आप खुद को शांत कर खुद के ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। अध्याय नंबर छः, हमारा दिमाग नेगेटिव चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से याद रखता है। आपको यह याद रहेगा कि किस व्यक्ति ने कब आपको गाली दी थी, लेकिन यह कम याद रहेगा कि उस व्यक्ति ने कब आपकी मदद की थी। हमारा दिमाग नेगेटिव चीज़ों को ज़्यादा याद रखता है और इसकी वजह बहुत ही मज़ेदार है। हमारे दिमाग के दो भाग हमारे दिमाग दो भागों में बांटा गया है, लेफ्ट हेमिस्फीयर और राइट हेमिस्फीयर। लेफ्ट हेमिस्फीयर सोचने समझने का काम करता है और राइट हेमिस्फीयर महसूस करने का काम करता है। राइट हेमिस्फीयर राइट हेमिस्फीयर ही वो भाग है जो नेगेटिव चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से याद रखता है। जब लोगों का लेफ्ट हेमिस्फीयर ख़राब हो जाता है तो वे बहुत ज़्यादा चिंता करने लगते हैं और बहुत ज़्यादा तनाव में आ जाते हैं, क्योंकि इस समय उन्हें उनका राइट हेमिस्फीयर काबू कर रहा है जो कि जो कि नेगेटिव सोचता है। लेकिन जब उनका राइट हेमिस्फीयर ख़राब होता है तो वे बहुत ज़्यादा खुश रहने लगते हैं या फिर पागल हो जाते हैं।
क्योंकि उनका लेफ्ट हेमिस्फीयर शरीर को पूरी तरह से काबू करने लगता है। जब हम छोटे होते हैं और हमारा दिमाग विकास कर रहा होता है तो हमारा राइट हेमिस्फीयर पहले विकास करता है, जिसका मतलब यह है कि हम नेगेटिव बातों को अपनी ज़िंदगी की शुरुआत से ही याद रखते हैं। जब तक हमारा लेफ्ट हेमिस्फीयर विकास करना शुरू करता है, हमारा राइट हेमिस्फीयर हमारे ऊपर काबू कर काबू पा चुका होता है, जिससे हम ज़िंदगी भर के लिए ज़्यादा नेगेटिव सोचने लगते हैं। इसलिए हम में से बहुत से लोग ब्लैक एंड वाइट सोचते हैं। हमें लगता है कि या तो हम बहुत समझदार हैं या फिर बेवकूफ़ हैं। हमें लगता है कि या तो हम बहुत खूबसूरत हैं या फिर बदसूरत हैं। इसलिए जब हम अच्छे अच्छा जब हम सबसे अच्छा नहीं कर पाते तो हमें लगता है कि हम बेकार हैं। हम यह नहीं सोचते कि हम बीच में भी हो सकते हैं। इसके अलावा हमारा दिमाग बहुत सारे फिल्टर इस्तेमाल करता है। हम एक चीज़ को देखकर उसके बारे में सब कुछ बताने लगते हैं। अगर कोई व्यक्ति देखने में अच्छा नहीं है तो वो दिल का भी अच्छा नहीं है। अगर किसी व्यक्ति की आवाज़ भारी या मोटी है तो वो बहुत सख्त स्वभाव का होगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि यह बातें सच हो। अध्याय नंबर सात, अपनी कहानी को लिखकर अपने नेगेटिव विचारों से छुटकारा पाइए। किस तरह से आप नेगेटिव विचारों से छुटकारा पा सकते हैं, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने विचारों को लिखना होगा ताकि आप उसे अच्छे से समझ सकें। हमारा दिमाग में हर वक्त बहुत से ख्याल आते रहते हैं और इससे पहले आप उन्हें अच्छे से समझ पाए वे खो जाते हैं। इसलिए अपने ख्यालों को लिखकर आप उन्हें समझ सकते हैं। हम अपनी ज़िंदगी को एक कहानी की तरह देखते हैं, लेकिन यह कहानियाँ अक्सर गलती गलत होती है। हम सोचते हैं कि हमारा सम, हमारी समस्या की वजह हम हैं, बल्कि असल में वह वजह कुछ और ही होती है। एग्जाम्पल के लिए लेखक के एक क्लाइंट को ले लीजिए जिसका नाम कार्ल था। कार्ल को लगता था कि वो अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाएगा क्योंकि वह बेवकूफ़ है और अपने काम में अच्छा नहीं है। वो एक अकाउंटेंट था और अक्सर अपने क्लाइंट से पैसा लेना भूल जाता था। वो बहुत सी ज़रूरी जानकारी को भूल जाता था। उसे याद नहीं रहता था कि उसके ज़रूरी डॉक्यूमेंट कहाँ पर रखे गए हैं, इसलिए वो खुद को बेवकूफ़ समझता था। लेकिन बाद में उसे पता लगा कि उसे ए डी एच डी है। इस वजह से वो छोटी छोटी चीज़ों पर अच्छे से ध्यान नहीं दे पाता था और उन्हें भूल जाता था। उसकी परेशानी की वजह उसकी बीमारी थी, ना कि वे खुद। जब उसने दवाइयाँ ली तो उसे काफ़ी हद तक राहत मिली। इसलिए यह ज़रूरी है कि अपने ख्याल को समझने के लिए आप उसे लिखें और उसके पीछे की असली वजह जानने की कोशिश करें।
जब आप यह करेंगे तो आपको पता लगेगा कि आपकी परेशानी की वजह वो नहीं है जो आप सोच रहे हैं, बल्कि कुछ और ही है। अध्याय नंबर आठ, खुद को और अपने पार्टनर को एक लेवल पर रखकर अपने रिश्तों को सुधारिए। रिश्ते में दरार तब आती है जब दो में से कोई एक व्यक्ति अपने पार्टनर को दबाकर रखने की कोशिश करता है। जब कोई एक दूसरे को काबू करने की कोशिश करता है और उसे अपने हिसाब से रखता है, इस वजह से दूसरा पार्टनर अच्छा महसूस नहीं करता। वो इसका विरोध करने की कोशिश करता है, जिससे रिश्ते बिगड़ते चले जाते हैं। जहाँ पर रिश्ते अच्छे होते हैं वहाँ दोनों पार्टनर्स का एक ही दर्जा होता है। उनमें से कोई भी खुद को दूसरे से ऊपर नहीं रखता और ना ही उसे काबू करने की कोशिश करता है। अगर आपको लगता है कि आप अपने रोल से खुश नहीं हैं तो उसे बदल दीजिए। यहाँ पर ध्यान आपके काम आ सकता है। खुद से यह पूछिए कि आपने अपने रिश्ते में दबकर रहने का फैसला क्यों किया। शायद आपने इसलिए क्योंकि शायद आपने इसलिए किया क्योंकि आप अपने पार्टनर को दबाकर नहीं रखना चाहते थे, या फिर उसे प्यार करते थे और उसकी सारी बातें मान लेते थे, या फिर आप पहले उसका विरोध करने की कोशिश करते थे जिससे आप दोनों के बीच का झगड़ा बढ़ पाता था और इसलिए आपने कोशिश करना छोड़ दिया। वजह चाहे जो भी हो, सबसे पहले खुद को समझिए और फिर उससे निकलने की कोशिश कीजिए। ध्यान करने से आप अपने हालात को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, जिससे आप उस पर काबू पा सकते हैं। आप चाहे तो किसी थेरापिस्ट की मदद ले सकते हैं। कुल मिलाकर एक अच्छा दिमाग पाने के लिए आपको अपने प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स और लिम्बिक ब्रेन को बैलेंस में रखना होगा। हमारा दिमाग नेगेटिव इसलिए सोचता है क्योंकि हमारे राइट हेमिस्फीयर का विकास लेफ्ट हेमिस्फीयर से पहले होता है। नेगेटिव विचारों को काबू करने के लिए आपको अपने ख्यालों को लिखकर उन्हें समझने की कोशिश करनी होगी। अपने दिमाग का चेकअप कराइए। कभी कभी आपके दिमाग किसी छोटी सी चोट की वजह से ठीक नहीं रहता। हो सकता है कि आप बचपन में गिर गए हो जिससे आपको कुछ चीट चोट आ गई हो। अगर आप हर रोज़ कुछ ऐसे काम कर रहे हैं जिसकी वजह आपको नहीं पता, तो एक बार अपने दिमाग का चेकअप कराइए ताकि आपको यह पता लगे कि असल समस्या क्या है।